नमस्कार किसान भाईयों आप सबीका आपके अपनी यूट्यूब चैनल एग्रोनेक्स में स्वावत है जहां पर आपको क्रिशी सम्बंदित जानकारी उपलग करवाई जाती है आज हम बात करेंगे आम के एक हानिकारक कीट के बारे में जिसे मेली बग भी कहा जाता है मेली बग के कीट आम के बेट की साखाओं पर पहुँचकर इनके चारों और एकत्रित हो जाते हैं और यहां से वे फलों वा बौदों का रश चूँचते हैं मेली बग कीट इस दौरान एक प्रकार का मीठा द्रव्य भी छोड़ता है जिसे हनी ड्यू कहा जाता है पन्य के आधारिय भाग पर पॉलितिन बांग कर लगाना सुश्थ पौधों अथ्वा प्रमानित स्रोतों के बीजों या कलमों का प्रयोग करें कीट के संकेतों के लिए खेतों की नियमित निग्रानी करें संक्रमित पौधों या पौधों के भागों को हटा दें तथा नश्ट कर दें इन्हें फैलने से रोकने के लिए पौधों पर नीम के तेल का छिड़काव करें डाइ मेथोएट 3000 ml 2000 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करें मोनोक्रोटोफोस 2000 ml 2000 लीटर पानी में मिलाकर 20 लीटर प्रती पेड़ के हिसाब से छिड़काव करें अगर आपको यहाँ जानकारी उपयोगी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक एवं शेयर अवश्य करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें धन्यवाद